इस समय कौन अपने आप को एक्सपोज कर रहा है? आप सबको पता है कि वो कौन है जो इस समय अपने आप को एक्सपोज कर रहा है। इसमें बताने की कोई दो राय नहीं है। अपनी जो asliyat है, इतने दिनों से उसने अपना एक मुखौटा डाल रखा था भोली भाली बनने का और बहुत ही प्यारी बनने का, सबका इज्जत सम्मान करने का, लेकिन विगत दिनों में उसकी asliyat इस प्रकार से फूट फूट के निकल रही है। कहते हैं ना कि जो आपके फॉलोअर्स होते हैं, सब्सक्राइबर्स होते हैं ना, तो संगति का असर होता है, लेकिन उनके जो फॉलोअर्स और सब्सक्राइबर्स हैं वो बहुत खुश होते हैं कि दीदी भाई किस प्रकार से किसी का मजाक उड़ाती हैं, किस प्रकार से किसी लेडी को एडवाइस देती हैं कि आप ये भजन करिए, आप अपने घर में सब्जियों की रेसिपी तैयार करिए, मुझे क्यों बनाना, मुझे क्यों बताना। यही तो सबसे बड़ी समस्या है कि मुझे क्यों बताना। अगर आपका ये ना हुआ होता कि मुझे क्यों बताना तो कहानी कुछ और होती। हमेशा ईगो के साथ आप जो ट्रेवल करती रहती हैं तो भाई साहब वो हम सब समझ रहे हैं। हाँ, लेकिन सब्सक्राइबर्स अंकुश के जो हैं वो चाह रहे हैं और जान रहे हैं कि कुछ ऐसी गुड न्यूज़ आने वाली है जिसका इन सबको है बेहद इंतज़ार, जिसके लिए सब थे बहुत ज़्यादा बेकरार। और हाँ, इंतज़ार कर रहे हैं कि जैसे गुड न्यूज़ आए पहुंच जाए, साथ ही प्रेयर भी कर रहे हैं। लेकिन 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 उधर बग्गा और बग्गी की जो कहानी है, लोग भाई धर धर के तौल रहे हैं, धर धर के कि बग्गा पचास पचास से ज़्यादा भी तो गिफ्ट ले सके है, लेकिन का तू सौ गिफ्ट अपनी बीवी को देगा, हैं भाई? कोई जिक्र तक नहीं, बर्थडे विश तक नहीं किए जा रहे हैं। और बग्गे को तो चलो मान लेते हैं कि सब लोगों ने विश किया था, खासकर छुटकन्नी जिज्जी ने। छुटकन्नी जिज्जी, आपने सिड के पास जिसको अपना बच्चा माना था उसका आज बर्थडे है। हालांकि उस बच्चे की इमेज को आपने डिस्ट्रॉय करने का कोई भी तरीका नहीं छोड़ा। हम्म, अभी उसकी मम्मी कुछ गिफ्ट उफट दे गई हैं तो थोड़ा सा आप उसको बख्शी हो, लेकिन मैं तो बस यही कहना चाहूँगी कि अपनी भाभी, इकलौती भाभी और सिड के बाद आने वाली जो लड़की है उसको आप इस प्रकार से बर्थडे पे कुछ स्पेशल फील नहीं कराएंगी। ऐसा पैसा किस काम का जो बुराई कर करके कर करके अपने ससुराल जनों को नीचा दिखाए दिखाए के उनके ऊपर लांछन लगाए लगाए के आप मतलब वीडियो में कुछ भी करें, मतलब भाई साहब चिट भी मेरी पट भी मेरी, ऐसा चाह रही हैं। लेकिन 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 उधर कुछ चीज़ें और हो गई हैं, कहाँ हुई हैं उस पर डालेंगे प्रकाश। तो हे एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और आज हमारे जिज्जी ने जो कल वीडियो डाला था नई ज़िंदगी की शुरुआत, आपको सुबह तो मैंने बताया ही था कि किस प्रकार से ट्रू वालों ने तैयारियां शुरू कर दी, चाची भी तैयारी कर ली हैं। उसके अलावा कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पे थोड़ा सा हम प्रकाश डालते हैं, क्योंकि भाई दीदी ने सोचा था, वैसे तो दीदी सारे कमेंट्स डिलीट कर देती हैं, लेकिन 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 कुछ कमेंट्स का है कि ना रह ही जाते हैं और हाँ रखती वही हैं जिसमें हमारी जिज्जी के फरिश्ते या फिर ट्रू सब्सक्राइबर या फिर अपनी कुछ फेक आईडीज से ही कुछ जाए के रिप्लाई रिप्लाई खेला जाता है तो वो वाले कमेंट्स रखे जाते हैं। लेकिन एक कुछ ऐसी सॉलिड बात है जो जिज्जी के कानों तक पहुंचाना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि जिज्जी सुनेगी नहीं तो वो फिर गलतफहमी का शिकार बनती रहेगी। वैसे भाई देखो, गलतफहमी का तो शिकार वो आज भी बनी है। कितना भी कह लो कि ना जिज्जी हमार सुधर चुकी है, सुधर चुकी है, बिल्कुल भी नहीं सुधरी है। और अब तो उसके जो असलियत वाले रंग हैं, वो ट्रू कलर जिसको कहते हैं, वो दिख रहे हैं, क्योंकि उसको पता है कुछ हो नहीं सकता, अब कुछ हो नहीं सकता। तो जितना हो सके ankush agnihotri को बदनाम करो, जितना हो सके उनके घर परिवारजनों के ऊपर लांछन लगाओ। और हाँ मतलब जिसको जैसे मन हो, सपोर्टर्स हो या फिर सब्सक्राइबर्स हो, वैसे तोलो। तो जनता जनार्दन जिस प्रकार से छोटकन्नी जिज्जी बड़कन्नी जिज्जी को मतलब एकदम लाइन पे ला दी है, वैसे आप भी लाइन पे आ सकती हो। हम तो कह रहे थोड़ा सोच समझ के करिएगा, है ना। का पता कब हिसाब किताब गड़बड़ा जाए, फिर आप बाद में सोचें कि हाय दैया रे दैया, हमने काश अपने जज्बात अपनी जलन को थोड़ा सा थोड़ा सा कंट्रोल कर लिया होता। वैसे जिज्जी कंट्रोल की बात करें ना, तो काश कि आपने कुछ चीज़ें कंट्रोल करी होती। जिस दिन आपका जो है भगन भगाई वाला कार्यक्रम हुआ था, जब आपके पति घर पे भी नहीं थे, तो भी आपने जो स्पीड में गाड़ी घोड़ा मंगाए के भागा था, काश कि उस दिन आपने ये न किया होता। आपने अपनी ज़िंदगी में कभी सबक नहीं लिए हैं, हालांकि गलतियों के ऊपर गलतियां करी हैं, लेकिन आपको लगता है कि नहीं आप वो सही हैं। चाहती तो आप पिछली वाली गलतियों से बहुत सबक ले सकती थी, लेकिन नहीं जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आप सबक लेने वालों में से नहीं, आप अपने आप को बिल्कुल सही मानने वालों में से हैं कि मैंने जो भी करा है ना वो बिल्कुल सही करा है। सामने वाला नास पीटा यही गलती करता है, इसके घर वाले तो गलतियों के पुतला हैं, और हम लोग हम लोग तो जो करते हैं वो बिल्कुल सही करते हैं, हमसे गलती मतलब हो नहीं सकती। ऐसी सोच, ऐसी विचारधारा वाली हमारी जिज्जी। खैर मुद्दे पे आते हैं। वैसे कमेंट पढ़ने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी, दीदी को ना भर भर के भर भर के मतलब दो तीन जौआ भर के तो प्यार मिला था। सत्रह हज़ार से ज़्यादा लोग देख चुके हैं और कमेंट सिर्फ नाइन्टी टू <laughs> जिसमें से आधे से ज़्यादा इनकी फेक आईडीज़ के होंगे अपने आप को प्रोत्साहित करने के लिए। बाकी जो उनके कुछ ट्रू सब्सक्राइबर हैं, मतलब अंधी पट्टी वाले, एक तो अंधे ऊपर से पट्टी भी लगाए है काली पट्टी, कि अगर तनिको रोशनी की ज़रूरत हो तो बिल्कुल दिखनी नहीं चाहिए, क्योंकि हमको तो भक्ति में ही लीन रहना है। तो समझ जाइए दीदी को कितना प्यार मिला। हेल्ड फॉर रिव्यू लगाने के बाद दीदी ने कितने कितने ऐसे कमेंट्स हैं जिनको ना पब्लिक नहीं होने दिया है। अगर पब्लिक दीदी कर ना दो, एक बार आप कर दो ना तो तुम्हारी इतनी असलियत सामने आएगी ना कि अपने आप का तुम चेहरा आईने में देख भी ना पाओगे। ढोंगी पता चल जाएगा कितनी बड़ी झूठी, कितनी बड़ी ढोंगी, कितनी बड़ी चालबाज, कितनी बड़ी शातिर लेडी हो तुम। हम्म कोई बात नहीं, देखो तुम्हें तो पता ही है, भले ओवर कॉन्फिडेंट होके यहाँ पर जो तुम कुछ भी एक्टिंग करो, कुछ भी बोलो। खैर कमेंट ये है, दीदी का कह, मतलब दीदी के जो सपोर्टर्स हैं बहुत खुश हो रहे हैं, दांत चियार रहे हैं, वाह वाह बहुत अच्छा लगा तुमने जो उसको इस प्रकार से ना यहाँ पर उसको कॉपी करा, जो उसकी परफॉर्मेंस दी, बहुत अच्छा किया है। तुमको इस प्रकार से अगर खुश रहना तो इसी प्रकार से खुश रहो। वैसे आप ना हमेशा इसी प्रकार से खुश रहने वालों में से हैं, दूसरों को नीचा दिखाए के, दूसरों को जलील करके और दूसरों के साथ अगर कुछ गलत हो, मतलब देखो दर्शकों, आज तक मैंने जो भी इनके बारे में सोचा है कि इनकी खुशी कब होती है, सब खुश कब होते हैं, वो सारी चीज़ें सच्ची हैं। ankush agnihotri के फैमिली में कुछ भी ऐसा कुछ दुख दर्द हो, कुछ समस्याएं हो, कुछ वो लोग परेशान हो, है ना, तो ये सब इतना ज़्यादा सुपर डुपर एक्साइटेड हो जाते हैं कि का ही बताएं, है ना। लेकिन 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 अब यहाँ पर आप समझ जाओ, चीज़ें क्लियर हैं, बहुत क्लियर हैं। इन्होंने पहले मुखौटा ओढ़ा रखा, लेकिन जब इनको लगा कि अब दाल ना ही गली, मतलब दाल एकदम पत्थर जैसी है, एकदम कंकड़ जैसी है, दाल ने सोच लिया कि अब मुझे गलना नहीं है, तो अब इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, है ना। तो आ गई अपनी asliyat पे, और इनकी ऑफ कैमरा asliyat बेहद बेहद खूंखार है, बेहद डरावनी है। अगर इनके आसपास के जो लोग हैं कभी-कभी कमेंट करके जाते हैं, और कुछ लोगों ने तो भाई व्हाट्सएप, वो सॉरी व्हाट्सअप कह रहा हूँ, Instagram पे कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें भेजी हैं कि भाई साहब दंग रह गए हम देख कर। फिलहाल उन चीज़ों से मुझे कतई कुछ लेना देना नहीं है, क्योंकि देखो जो ऑफ कैमरे वाली चीज़ें हैं उनसे क्या ही बात करना, ऑन कैमरा खुद ही आप अपने आप को ये साबित कर दे रही हैं कि किस प्रकार की, किस प्रवृत्ति वाली महिला है, ओ सॉरी सॉरी लड़की, सोलह साल की स्वीट सिक्सटीन किस प्रकार की ये लड़की है। हम्म, लड़की अभी भी तुम्हारी <laughs> देखो अब टाइम तो उस चीज़ का नहीं बचा है, पर ज़िंदगी में सुधार कभी भी लाया जा सकता है। आप ही लोग कहते हो कभी कि ज़िंदगी बहुत छोटी है, कभी बड़ी है, पर आपकी तो बड़ी है। हम्म, तो हो सके तो उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में अगर आप ऐसे ही चलती रहीं तो समस्याएं बढ़ जाएंगी, हैं। खैर छोड़िए दीदी, भर भर के जो प्यार मिला थोड़ा पब्लिक कीजिए ना, जनता को भी पूरा हक है देखने का कि उसने क्या क्या प्यार किया है। उसे तमाम लोग जिज्जी को जो कमेंट करते हैं वो कॉपी करके पेस्ट करके मुझे भी भेज देते हैं कि भाई हमने ये किया है कमेंट, लेकिन हमारा कमेंट शो ही नहीं हो रहा है, कहाँ से शो होगा, क्योंकि हमारे जिज्जी वो प्यार एक्सेप्ट नहीं करती है, बिल्कुल भी नहीं। और वैसे तुम सारे लोग इनकी वर्चुअल फैमिली हो, डॉलर बनवाते हो। जिज्जी इतनी नाशुक्री है, इतनी ज़्यादा वाहियात सोच वाली है कि जिन ऑडियंस की वजह से खाती है, जिन ऑडियंस की वजह से उसको डॉलर बनते हैं, जिन ऑडियंस की वजह से घूमना फिरना, ब्रांडेड कपड़े, उन्हीं ऑडियंस को गरियाती है। हम्म? यहाँ पर यूट्यूब तुमको पैसा नहीं देता है, पैसा आते हैं ऑडियंस, अगर कोई देखे ना तो कहाँ से यूट्यूब अपने घर से पैसा दे देगा, नहीं। लेकिन बस वही haters haters मुझे नफ़रत करने वाले, मुझे ऐसे करने वाले, वैसे करने वाले। भाई haters हो या फिर जो भी हो, वो देखते हैं तभी पैसा आता है। तो इस प्रकार से बदतमीज़ी तो आप करिए ही ना। कितनी ज़्यादा नाशुक्री हैं। एक बुज़ुर्ग महिला या फिर जो यंग महिला हो या फिर कैसी भी हो, मैंने उनको देखा तो नहीं है, पर मिच्योर तो है उनकी बातों से लगता है। किस प्रकार से आप आंटी कर करके उनको बोलती हैं कि आप ऐसा करिए वैसा करिए, अपने घर में दाल बनाइए, अपने घर की रेसिपी सब्जी बनाइए, आप क्यों नहीं भजन कीर्तन करती हैं। लेकिन जब आपकी माँ को कोई इस प्रकार से बोल देता है तो आहत हो जाती हैं। हाँ, किसी ने मुझे एक चीज़ और याद दिलाई थी, भाई जनता लिखती है ना कि आ, अभी तो बग्गे ने कल पिन भी कर दिया था कमेंट कि भाई बग्गी की वजह से आपके वीडियो में व्यूज़ बढ़े, अदरवाइज़ आप सबको पता है। इसमें अगर बग्गा की लाइफ में बग्गी ना होती तो बग्गा मुश्किल से चार पाँच हज़ार पे चलता, क्योंकि जो बड़कन्नी जिज्जी यूट्यूब की निर्माता निर्देशक हैं, रचयिता <laughs> डायरेक्शन वाली, जो भी समझ लो, उनके व्यूज़ जो बड़ी मुश्किल से दस पंद्रह हज़ार होते हैं, दूसरे तीसरे दिन पंद्रह हज़ार तक पहुंच जाते हैं। कुछ विवादित हो तो दूसरी बात है। तो सोच लो बग्गे के क्या हाल होते हैं, लेकिन वो तो है पूरा पूरा क्रेडिट बग्गी को जाता है, माने या ना माने। अब बग्गा ने जानबूझ के वो कमेंट पब्लिक किया है, ये मतलब पिन किया है, या फिर कुछ लाइमलाइट में लाने के लिए। वैसे मम्मी जी हर वीडियो में कह रही हैं, कबो परेतिन के वीडियो में भी कह रही हैं कि लोग कहते हैं ना कि हम आपका वीडियो जो देखते हैं आंटी जी की वजह से देखते हैं। मम्मी जी अपनी बहुरिया से इनसिक्योरिटी, बग्गे के भी वीडियो में बोलती हैं लोग कहते हैं ना कि हम आंटी जी की वजह से आपका वीडियो देखते हैं। अरे मम्मी जी, लोग कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा कि हम बग्गी की वजह से बग्गा का वीडियो देखते हैं। मतलब मम्मी जी अपनी बहुरिया से कंपटीशन करना ठीक नहीं है। अगर आपकी वजह से बग्गा का वीडियो लोग देखते हैं तो मम्मी जी एक काम करिए, अपना चैनल खोल लीजिए ना, फिर देखेंगे कितने लोग आपको <laughs> देखते हैं। भाई अगर आप विवाद न करें, अगर आप कीचड़ कचरा वाली पुरानी हरकतें कर दें तो भले लोग देखने आ जाएं, क्योंकि मसाला तड़का तो हर किसी को पसंद होता है, भले वो लाइफ टाइम ना यूज़ करें, कभी कभार मसाले वाली चीज़ें लोगों को पसंद आ जाती हैं कि चलो स्वाद ले आते हैं। हालांकि जीवन में वो सादा जीवन, उच्च विचार, सादा ही खाना खाना चाहेगा, क्योंकि भाई इन सब चीज़ों से देखो ख़राब हो सकती हैं बहुत सारी चीज़ें। खैर अब आते हैं ankush agnihotri के वीडियो पर। तो भाई पूरे वीडियो में तैयारी होती नज़र आई है और अभी एक दिन का प्रोग्राम और बाकी था, मतलब आज का बाकी रहा होगा। तो फल फ्रूट और बाज़ार से शॉपिंग, जो कंचन के द्वारा पूजा कराई जा रही है उसके लिए सामान वामान खरीदना, पूरा सब कुछ बातचीत होती है। अन्वित की भी ब्लॉगिंग भाई साहब क्या इम्प्रूव हुई है। सिराज ब्लॉग देख देख के बहुत मस्त बोलता है, कई बार तो लगता है यार सीरियसली बच्चा ऐसे बात कर सकता है, इस प्रकार की ब्लॉगिंग कर सकता है, बहुत ही अच्छे तरीके से बात करता है। जी हाँ, तो लास्ट में जो वीडियो उनका चल रहा था, पूजा वूजा करने, खाने पीने के बाद भंडारा वंडारा, वैसे कह रहे हैं भंडारा किसी और को बहुत शौक है, आए भंडारा का खाना वाना कहीं पा जाते हैं चौहद्दी में तो पॉलीथीन भर के ले जाते हैं। अरे ठीक है, अभी कागजीन सही पर रिश्ता तो है, कागजी ससुराल वालों का खासकर मम्मी जी को और बग्गा का इनवाइट कर लेते हो, दो चार दिन का खाना भी ले चले जाती हैं, और प्रसाद तो प्रसाद होता है, भगवान से का दुश्मनी है। तो भाई बग्गे और आंटी जी चले जाते हैं। अब बिटियों के लिए तनिक से अपनी तरफ से कभी तो कुछ करो कोशिश, बस वो वीडियो में ही कोशिश करते रहते हो, वीडियो में ही तालमेल बनाने की बातें करते हो। खैर वीडियो में भी मम्मी जी कभी बनाने वाली बातें करने नहीं आई, हमेशा टॉन्ट मारने आई है। मैंने कौन सा ताला चाबी लगा के रखी, सब कुछ तुम्हारा ही तो है, मैं वैसी नहीं, मैं वैसी नहीं। मम्मी जी को कम ना समझो, हैं, इन्हें समझो ना तुम भोली भाली हैं, ऐसी हैं मम्मी जी। तो सारे के सारे टॉन्ट मारने वाले लोग कभी भी बनाने के लिए इन्होंने ऑफ कैमरा सोचा ही नहीं। दो पाँच कोस दूर नहीं है, विगत एक किलोमीटर या दो किलोमीटर की रेंज में है, पैदल पैदल ये लोग ब्रिज पर चले जाते हैं, तो आप समझ जाइए कि कितना दूर होगा, कितना। हुँ? लेकिन ये रिश्ता कभी संभालने के लिए कुछ नहीं करें। तो भंडारे खाए ये मम्मी जी, प्रसाद ले आइए, का पता शिव शंकर जी भगवान जी कुछ ऐसा कर दे कि कुछ जादू हो जाए, लेकिन उस जादू से आपका एटीएम उधर चला जाता है ना, इसलिए आपने कभी कोशिश नहीं करी। हम्म, क्योंकि घर में जितनी सारी चीज़ें हैं, जितनी सारी शॉपिंग है, वो हमारे छुटकन्नी जिज्जी के सौजन्य से आती है। तो मम्मी जी कैसे ये सब कर देती, ना ना पॉसिबल नहीं है, खैर छोड़ो। तो भाई बात आ रही थी हेटर्स की, तो हेटर्स हैं या फिर देखो जो भी लोग देखते हैं, होते तो सब्सक्राइबर्स हैं, इस प्रकार से ही लेना चाहिए जिस प्रकार से अंकुश ने लिया है। और हमेशा वो अप्रिशिएट करता है कि भाई हेटर्स भी देखो वो भी इंसान है, भगवान भोलेनाथ उनके ऊपर भी कृपा बनाए रखें, और हमारे जो भी अपने हैं बाकी जो हम सब हैं, मतलब देखो भगवान की कृपा की ज़रूरत तो सभी को होती है, चाहे वो दुश्मन हो चाहे वो दोस्त हो, हुँ? लेकिन कुछ लोग होते हैं कि अपनी लिमिट भूल जाते हैं, खासकर फरिश्ते लोग और कागजी रिश्ते वाले लोग, जो वैसे तो बहुत नौटंकी ड्रामा विगत दिनों में करें। वैसे दीदी सावन चल रहा है तो मैं सोलह श्रृंगार बोली थी कि जरूरत पड़ेगी तो सोलह श्रृंगार कर क्या होगी, क्या हुआ अब नहीं करोगी? अरे कर लियो। अच्छा जिज्जा ने स्क्रिप्ट बदल दी है भाई, हमने सोचा था एक दिन तो सोलह श्रृंगार में हमारी दीदी को देखने का अवसर मिलेगा। पहले देखते थे तो अच्छा लगता था, दीदी हमारे बढ़िया चमक चमक हर जगह चला करती थी, पूरी बढ़िया तैयार श्यार, बढ़िया अच्छे से लिपस्टिक बिंदी और चेहरे पे एक ग्लो लेकर इधर से उधर टहला करती थी। वो दिन जीजी ने कुछ पुराने वीडियो पब्लिक करें बढ़िया मस्त मस्त, अभी मैंने देखे नहीं है पर हाँ और देखूंगी ज़रूर, वो वीडियो मैंने देखा भी नहीं है पहले, तो उसको ज़रूर देखूंगी, क्योंकि पब्लिक करने के पीछे जिज्जियों के कुछ ना कुछ तो रीज़न होते हैं, कुछ ना कुछ सॉलिड तरीका होता है।
खैर चलो मुद्दे पे आते हैं। मुद्दे की बात ये है कि भाई साहब haters जो अपनी चीज़ें दिखाते हैं, तो चाहे वो कागजी रिश्ते हों चाहे वो फरिश्ते हों। <laughs> कितना बढ़िया लग रहा है, कागजी रिश्ते और फरिश्ते दोनों के रिश्ते भाई बहुत औसम हैं, बहुत ख़ास हैं। तो ये लोग जो किसी को गाली गलौज करते हैं या फिर किसी को लांछन लगाते हैं, खासकर मम्मी जी और कंचन को, वाकई में मैं जितनी बार बोलूँ उतनी बार कम है कि इन दोनों बंदियों के अंदर पेशेंस और पॉजिटिविटी बहुत ही ज़्यादा है। कुछ लोग तो नेगेटिविटी करके बोलते हैं पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, पता नहीं कहाँ से लोगों को पॉजिटिव ब्लॉग लगते हैं, पता नहीं भाई साहब। हम्म, तो मैं कहने का मेरा तात्पर्य ये है कि भाई वो अपनी हरकतें दिखाए के अपने शब्दों का उचित चयन करके दिखाते हैं कि किस प्रकार के व्यक्तित्व के स्वामी और स्वामिनी हैं, किस प्रकार का व्यक्तित्व है, क्या संस्कार है। हम्म, वो तो खैर विगत तीन चार दिनों से हम लोग देख ही रहे हैं, एकदम पगलाए गए हमारे जी कि अब अगर कुछ हम कर नहीं सकते तो हम आर पार जीना कर देंगे तुम्हारे दुश्वार। तो वो तो क्लियरिटी है ही है, बस भगवान करे जीवन में भी क्लियरिटी ला दे सबके। जिज्जी से हमारे विचारों का मतभेद बहुत तगड़ा है, बाकी कोनो दुश्मनी नहीं है, पर काश अपने जीवन को ये सीरियसली ले लें। ये इस प्रकार से जलनखोरी करने से कुछ होगा नहीं। और एक चीज़ और बताना चाहूँगी चलते चलते कि दीदी ये सारी चीज़ें बस क्षणिक होती हैं, बाद में पछताओगी कि तुमने ये सब काहे स्पॉइल किया। ठीक है, जिस रास्ते में तुम जा नहीं सकते हो बेसिकली अब वो लेना नहीं चाहते हैं, तुम तो जाना चाहती हो कि ऐसे कैसे बहनियाँ पूरे घर में टहलती रहती है। वैसे वो जो बाल्टी में यहाँ चना भिगोए गए थे, हमको बहुत कुछ याद आ गया। एक टाइम हमारी दीदी वहाँ पर थी तो भी कोई पूजा था या कंजके खिलानी थी, तो भी बाल्टी में चना हमारी दीदी ने भिगोए थे और कैमरा लेके दिखाया था कि मम्मी हलवा बना रही, मैंने चना भिगोया है, मैं साफ़ कर रही हूँ। जीजा जी दूध लेने गए थे, वो वाला वीडियो मुझे याद आ गया एकदम से। वही बाल्टी है, चना दूसरे हैं और तुम यहाँ हो, फ़र्क सिर्फ इतना है। काश कि थोड़ा ये जो इतनी सी पीस है लंबी सी, काश कि इसको थोड़ा सा अपने कंट्रोल में रखा होता कि रिश्ते बनाने के लिए सुनना पड़ता, बर्दाश्त करना पड़ता। कुछ दिन पहले आपने डायलॉग टाइटल लिखा था ना यहाँ पर, तो काश कि उसको आपने अपनी रियल लाइफ में भी ना थोड़ा सा शामिल किया होता तो आज कहानी कुछ और होती, हकीकत जो अभी चल रहा है फसाना कुछ और होता, हकीकत कुछ और होती। लेकिन मरता कहाँ ना करता, हमारी जिज्जी ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं करती। खैर छोड़ो, अभी के लिए इतना ही, चलते हैं। और जो ये खुशखबरी है बहुत जल्द आने वाली है, अब मिलेगा असली सुकून लाइफ में। फालतू की बातें अब सब ख़त्म, तो बस फालतू की बातें जो वो सब ख़त्म है। अब हमें देखना है कि वो कौन सी चीज़ आने वाली है ज़िंदगी में। इसके अलावा भाई बग्गा का भी वीडियो आ चुका है, इस वीडियो के बारे में बाद में बात करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारी बग्गी शॉपिंग करने गई है, प्री बर्थडे शॉपिंग ब्लॉग सब चेंज हो गया शादी के बाद। अब इसमें बग्गी ने क्या बोला है क्या नहीं बोला है ये तो मैं देख के ही बताऊंगी। और कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में डिस्कशन करना है। हमें बग्गे के वीडियो का इंतज़ार है बस। फिर भाई पचास गिफ्ट, सौ गिफ्ट और कौन से गिफ्ट, कैसे गिफ्ट, उस पर वार्तालाप होके रहेगी। चलिए जी, अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में। Tata, bye bye.